इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप beneficiary आईडी के जरिए कैसे अपने वैक्सीनेशन का certificate download कर सकते हैं, चाहे वो डोज वन का certificate हो या फिर डोज टू का certificate हो, आप beneficiary आईडी के जरिए ही डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि beneficiary reference आईडी क्या है। जब आप वैक्सीन लेते हो उस वक्त आपके certificate के साथ एक beneficiary reference आईडी जनरेट होता है जो कि तेरह से पंद्रह अंकों का होता है। इस आईडी के जरिए भी आप vaccination certificate download कर सकते हैं। आईडी हर किसी का अलग अलग होता है, लेकिन दोनों डोज में सेम ही beneficiary आईडी रहेगा। जो आपका पहले डोज में है वही आपका दूसरे डोज में भी रहेगा। आपको नहीं मालूम है कि आपका beneficiary आईडी क्या है तो मैंने वो मालूम करने का भी एक वीडियो बना रखा है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप उस तरीके से बहुत ही आसानी से अपना beneficiary reference आईडी मालूम कर सकते हैं। तो आपको अपना beneficiary आईडी जान लेना है और अपने प्ले स्टोर में चले आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर से आपको सर्च करना है आरोग्य सेतु। आरोग्य सेतु सर्च करके आप इसको ओपन कर लेंगे। तो आपको अपना beneficiary आईडी जान लेना है और अपने प्ले स्टोर में चले आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर से आपको सर्च करना है आरोग्य सेतु। आरोग्य सेतु सर्च करके आप इसको ओपन कर लेंगे। अब जैसे ही ऐप ओपन करेंगे तो यहाँ पर से आपको एक लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पर नीचे नेक्स्ट कर देना है और यहाँ पर से आपको नेक्स्ट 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 करते जाना है। यहाँ पर रजिस्टर now कर लीजिए, यहाँ पर I agree, यहाँ पर से सभी परमिशन को अलाउ करके वापस से I agree और यहाँ पर अलाउ, और यहाँ पर से आपको अपना वो वाला मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है जो कि आपने वैक्सीन लेते वक्त रजिस्टर करवाया था।
और उसके बाद यहाँ पर सबमिट कर दीजिए।
उस मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी सेंड कर दिया जाएगा, वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे और आपकी आरोग्य सेतु ऐप ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर आपको कोविन पर चले जाना है। दोस्तों, मैंने कोविड वैक्सीनेशन के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं जो कि आपको हर वीडियो यूजफुल हो सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वो आप वीडियो ज़रूर से देखेगा, आपको वो यूजफुल होंगे। तो इतना करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा vaccination certificate वाला, तो यहाँ पर आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। कॉपी कर रखा था तो मैंने अभी इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया जाएगा।
और उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ
तो आपका जो beneficiary आईडी है वो यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है या फिर आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। मैंने ऑलरेडी इसको, उसके बाद यहाँ पर से आपको गेट सर्टिफिकेट पर क्लिक कर देना है और आपके पास कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस आ जाएगा।
मैंने अलग अलग तरीके से आप कैसे certificate download कर सकते हैं व्हाट्सएप के जरिए, उमंग ऐप के जरिए, आरोग्य सेतु के जरिए, कोविन के जरिए, आप बहुत जरिए से डाउनलोड कर सकते हैं Covid Certificate को।
दोस्तों, मैं वापस से रिपीट कर दूं कि अगर आपको आपका beneficiary आईडी नहीं मालूम है तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको वीडियो की लिंक दे दूंगा, आप उस तरीके से अपना beneficiary आईडी मालूम कर सकते हैं।
उसके ऊपर।
तो उसके ऊपर भी और उसके अलावा भी और यूजफुल वीडियो बना रखे हैं।
मैंने वीडियो बना रखे हैं जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
और अगर आप अपने सर्टिफिकेट का मोबाइल नंबर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, अगर आपने गलत मोबाइल नंबर दे दिया था और आप उसको अब ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने नंबर पर सर्टिफिकेट को, और यहाँ पर से आपको कोई भी ब्राउज़र सिलेक्ट कर लेना है।
और फिर भी अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है तो
मैं यहाँ पर से क्रोम ब्राउज़र को सिलेक्ट कर, अब जैसे ही ब्राउज़र सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको अपने ब्राउज़र में पीडीएफ पर क्लिक कर देना है।
तो आप मुझको व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर से आपको डाउनलोड डाउनलोड के ऑप्शन पर चले जाना है।
मेरा क्रोम है तो मैं यहाँ पर थ्री लाइन्स पर क्लिक करके यहाँ पर डाउनलोड्स पर चले जाता हूँ। अगर आपने कोई और ब्राउज़र सिलेक्ट किया है तो वहाँ पर भी आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, आप उसमें एंटर हो जाएंगे। तो उसके बाद आपके पास पहला ही जो सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर टैप कर लेना है और इस तरह आपका vaccination certificate beneficiary ID के जरिए ही डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ आप इस तरह vaccination certificate को डाउनलोड कर सकते हैं। इस, इस ट्रिक के जरिए आप डोज वन और डोज टू दोनों के सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। और फिर भी अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करके मुझे बता सकते हैं, मैं आपकी हेल्प ज़रूर से करूंगा। और beneficiary id कैसे मालूम करना है उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और उसके अलावा भी मैं आपको लिंक्स दे दूंगा कोविड वैक्सीनेशन के ऊपर भी, जो कि आपको यूजफुल वीडियो हो सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।